Jacqueline Fernandez को लेकर इस वक्त एक बहुत बड़ी खबर आ रही है। ठग सुकेश चंद्रशेखर मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ईडी ने जैकलिन को आरोपी बना दिया है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक ईडी का यह मानना है कि जैकलिन को पहले से ही इस बात की जानकारी थी कि ठग सुकेश एक अपराधी है। यहां तक कि जैकलिन को यह भी पता था कि सुकेश लोगों से जबरन वसूली भी करता है। इसी के चलते अब ईडी ने जैकलिन पर शिकंजा कस दिया है। ठग सुकेश चंद्रशेखर पर 215 करोड़ रुपए की जबरन वसूली का आरोप लगा है। मामले की जांच में इस बात का खुलासा हुआ था कि सुकेश ने जैकलिन को महंगे गिफ्ट्स दिए थे, जिसके बाद ईडी ने जैकलिन पर कार्रवाई करते हुए उनकी सात करोड़ रुपए की संपत्ति को कुर्क कर दिया था। ईडी ने जब जैकलिन से पूछताछ की तो उन्होंने बताया कि वो सुकेश के बारे में कुछ नहीं जानती थी। जैकलिन ने कहानी बनाई कि सुकेश ने खुद को गृह मंत्रालय का अधिकारी बताया था, जिसके बाद वो उसकी बातों में आ गई थी। जैकलिन ने खुद को निर्दोष बताते हुए कहा था कि उन्हें इस बारे में कोई जानकारी ही नहीं थी कि सुकेश इतना बड़ा ठग है। लेकिन अब ईडी ने बताया है कि जैकलिन को सुकेश के बारे में एक एक जानकारी थी। इसके बावजूद भी वो सुकेश से नजदीकियां बढ़ाती रहीं। सुकेश जैकलिन के पास अपना प्राइवेट जेट भेजता था, जिस पर बैठकर जैकलिन मुंबई से घूमने जाती थी। सुकेश ने जैकलिन को हीरो का हार, बैग, लग्जरी कार, पर्स, बिल्लियां, घोड़े और पता नहीं क्या क्या गिफ्ट किया था। इतना ही नहीं, सुकेश ने जैकलिन के मम्मी पापा और भाई बहन तक को तोहफे भिजवाए थे। जब सुकेश पकड़ा गया तब जाकर जैकलिन के नाम का खुलासा हुआ, लेकिन जैकलिन ने ईडी के सामने हमेशा झूठ ही उगला। अब फिलहाल ईडी ने अपनी तफ्तीश पूरी कर ली है और इसमें दूध का दूध और पानी का पानी हो गया है। अब ईडी जैकलिन को आरोपी बना रही है। इस बात की उम्मीद जताई जा रही है कि जैकलिन को गिरफ्तार भी किया जा सकता है। फिलहाल इस पर आप क्या कहेंगे, अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए bollywood pe charcha को सब्सक्राइब कीजिए।